हाय फ्रेंड, नमस्कार, मैं एनके जी महाराज सागर भाई। तो चलिए फ्रेंड, आज हम बात करते हैं बड़ा बढ़िया विषय पर चर्चा करेंगे कि कई लोग फोन करते हैं, गुरुजी आपने मुर्गा मार दिया गुरुजी। तो मैं चाहता हूं गुरुजी कि आप भी ऐसे ना, मेरे जो दुश्मन हैं उनको आप ऐसे ही उल्टा दीजिए फटाक से, जैसे मुर्गे को आपने तड़ाक से उल्टा दिया। ये तो हो गया मारन क्रिया की बात, ठीक है। और कई लोग कहते हैं गुरुजी मारन नहीं करना उसको, उसको क्या करना है गुरुजी, जैसे आपने मुर्गा मारा है ना वैसे आपको मुर्गा मारना है, ठीक। हाँ भाई सही है। और तो एक आदमी है गुरुजी, आपको केवल आ, मारना है, वहां पे दूसरा आदमी बैठा हुआ है वो उनको जिलाएगा। और जानते हैं गुरुजी, बारिश इतने हो गए पैसा का, ऐसे ऐसे प्रलोभन देते हैं लोग, ऐसे ऐसे झांटू सब लोग भरे हुए दुनिया में, परेशान करने वाले सब लौंडे सब। आप केवल उसको मारिए, जिलाने वाला वहां बैठा है। तो मैं उसे यही कहता हूं कि मैं अगर मारूंगा, अगर वो जिलाएगा तो वो मार नहीं सकता है। तो गुरुजी वो मारने नहीं जानता, वो वो जिलाने जानता है। साले बेवकूफ सब, वो मारने जानता है, वो जिलाने नहीं जानता है। चोटू सब चले आओ मेरे पास, तुझे मैं दिखाता हूँ मुर्गा कैसे मरता है। मुर्गा की बात तो छोड़ो, आदमी भी कैसे मरता है वो दिखाऊंगा तुझे। दूर से रह करके मोबाइल पे कोई भी बड़ी बड़ी बातें करना सबसे बड़ी बात है, वो तो बच्चे भी करते हैं नंगे लुच्चे सब। सामने आकर के बात करोगे, ठीक है, इसके बाद दिखाएंगे। दूर से मुर्गा मारो, ये मारो, मुर्गी मारो, कबूतर मारो, ऐसा नहीं, पास में आ जाओ, इसके बाद देखना कैसे मारते हैं, ठीक है। दूसरी बात, कौन मारता है और क्या मारता है मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। मैं मारता हूं कि नहीं इसको देखना है। दूसरी बात, जो मुझे कॉल करते हैं गुरुजी आदमी को मारना है, फलना को मारना है, मेरे दुश्मन है तस्का को मारना है, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि मैं मार सकता हूं कि नहीं, ठीक है। तो मेरा एक मसान है जिनका नाम है कलिया मसान, जिसको मारना हो दुश्मन को, ठीक है, नौ बजे रात में, जब रात नौ बज जाए ना, पांच अगरबत्ती जलाना कलिया मसान के नाम से और मेरा नाम लेना वहां पे, ठीक है। एनके जी महाराज सागर भाई के जो कलिया मसान है तुअर, उस जगह तुअर बोलना है, तुअर मसान, मैंने अपना एक कोड दे के रखा हूं, ठीक है। और जो उसके मसान है मैं उसका आह्वान कर रहा हूं, ठीक है। और फिर मुझे भी कॉल करना है आपको, पहले मैं उस मसान को यहां से खोलूंगा, छोड़ूंगा, ठीक है। इसके बाद वो जाएगा, मैं जैसे जैसे बताऊंगा वैसे तुमको करना है। तुमको तुरंत पता लग जाएगा कि काम होगा कि नहीं होगा, ठीक है। ऐसे नहीं बोलता हूं मैं, कॉल करना है आपको, हमको, और मैं आपको टाइम दूंगा इतने बजे तुमको मेरे मसान को निमंत्रण देना है। ते, मेरा मसान तेरे पास जाएगा रात में और तुझे बताएगा बच्चा वो। डरना नहीं है तुझे। ऐसे नहीं गुरुजी ऐसा किया वैसा किया, इसके बाद तुमको यकीन होना चाहिए ना पहले कि काम होगा कि नहीं। मारन क्रिया के लिए तुम्हें यकीन तो होना चाहिए ना। तुम लोग जो कहते हो कि मार पाओगे ना, दुश्मन मेरा मरेगा कि नहीं गुरुजी फलना ढकना, तो पहले तुम यकीन करो, देखो, इसके बाद तुम कोई भी निर्णय लेना या कोई भी काम करना, ठीक है। तो जो मेरा मसान है उसका एक मंत्र है कलिया मसान का, मैं वो बताऊंगा फोन करने के बाद। उस मसान का नाम लेते ही तुम्हारे साथ रात में हलचल होगा। पहले वो तुमको बताएंगे कि मैं कौन हूं, ठीक है। मारन क्रिया हो सकती है या नहीं ये बताएगा वो तुमको। इसके बाद तुमको निर्णय लेना है सुबह कि गुरुजी सही कह रहे हैं या नहीं कह रहा है, ठीक है। और ऐसे आपको मैं कुछ नहीं बताऊंगा। लोग कहते हैं गुरुजी मुझे मार देना है, उसको मारना है, इसको मारना है। रह गया वशीकरण करने की बात, तो वशीकरण जिसको करना है, ठीक है, तो मेरा एक मसान है मुड़िया मसान, उनके नाम से आपको पांच अगरबत्ती जलाना है। वो बताएगा तुमको वशीकरण हम करके देंगे उस स्त्री को या नहीं, ठीक है। तो आज मैंने बताया जिसको भी मारन क्रिया करना है मेरे द्वारा, तो तुमको सबसे पहले पांच अगरबत्ती जलाना पड़ेगा, मेरे मसान का आह्वान करना पड़ेगा, कलिया मसान तुअर, ठीक है। सागर भाई एनके जी महाराज का वो आ जाइए मेरे पास, तो वो मसान आपके पास जाएंगे और आपको बताएंगे। उसके पहले आप मुझे कॉल करेंगे।